अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम बनाएंगे Coconut Chocolate Bars. वैसे तो बाज़ार में इस तरह की कई चॉकलेट्स मिलती हैं, लेकिन मैं आज आपको बताऊंगी कि घर में ये कैसे बनाई जाती है। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है दो सौ ग्राम डार्क chocolate कंपाउंड, दो सौ ग्राम वाइट chocolate का कंपाउंड, दो कप खोपरे का बुरादा, सूखा घिसा नारियल, ज़रूरत के हिसाब से कंडेंस मिल्क, नारियल का डो तैयार करने के लिए। अब सबसे पहले एक बर्तन में डालेंगे नारियल का बुरादा। अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके कंडेंस मिल्क डालेंगे और इसे अच्छे से मिलाएंगे। ये अच्छे से मिल गया है। अब इसे हाथों से एक अच्छे डो की तरह से तैयार कर लेंगे। हमें यहाँ कंडेंस मिल्क ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि हमें ज़रा टाइट डो तैयार करना है। यहाँ मैंने Homemade condense milk इस्तेमाल किया है। इसकी रेसिपी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप चाहें तो बाज़ार का भी कंडेंस मिल्क इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए डो तैयार हो गया है। अब हम इसके बार्स तैयार करेंगे। छोटी छोटी लोइयां तोड़ेंगे, इस तरह से दबाते हुए फैलाएंगे। अब इसे हाथों से दबाते हुए इसे शेप देंगे। ये देखिए, इसी तरह से मैं बाकियों को भी शेप देकर तैयार करूंगी। आप चाहें तो इसे किसी भी शेप का और किसी भी साइज का बना सकते हैं। बार्स तैयार हैं। अब इन्हें दस मिनट के लिए फ्रीज़र में सेट होने के लिए रख देंगे। अब हम एक भगोने में पानी गर्म कर लेंगे। इसमें उबाल आ जाएगा तो इसमें ये कांच का बाउल रख देंगे। अब इसमें डार्क chocolate और वाइट chocolate डालकर मेल्ट कर लेंगे। ये देखिए chocolate मेल्ट हो गई है। अब गैस बंद करेंगे और इसे नीचे उतार लेंगे थोड़ा ठंडा होने के लिए। Chocolate ठंडी हो गई है। अब इसमें बार्स को कोट करेंगे।
ये सेट हो गई हैं। अब इन्हें एक प्लेट पर निकाल लेंगे। मैंने इसे फॉइल पे निकालकर दस से पंद्रह मिनट के लिए फ्रीज़र में सेट होने के लिए रखा था। ये देखिए, ये खाने में भी बहुत टेस्टी होती हैं। Coconut chocolate bars तैयार हैं। इन्हें आप खुद बनाकर खाएं या अपने बच्चों को खिलाएं। ये सभी को बहुत पसंद आती है। अगर आपको इसकी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।